नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsPR और मैं हूं प्रीति। अगर आप बेल्ट्रॉन की वेबसाइट पर विजिट कर रहे हैं तो थोड़ा सावधान हो जाइए, क्योंकि ये वेबसाइट फर्जी भी हो सकती है। जी हां, चौंकिए मत, क्योंकि खबर बिल्कुल पक्की है। दरअसल राजधानी पटना में अपराधियों ने, जालसाजों ने बेल्ट्रॉन से मिलती जुलती हूबहू एक वेबसाइट बनाई जो बिल्कुल ही बेल्ट्रॉन कंपनी के वेबसाइट जैसी मिलती है और उसमें वैकेंसियां भी निकाल दी। और उनका इरादा था जालसाजों का कि वो ऐसे अभ्यर्थियों से ठगी करेंगे, उन्हें नौकरी देने के नाम पर उनसे पैसे ठग करेंगे। लेकिन इस मामले की जानकारी बेल्ट्रॉन परियोजना पदाधिकारी जाहिद लतीफ को मिल गई। उसके बाद क्या था, उन्होंने पटना के शास्त्री नगर थाने में अज्ञात जालसाजों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाया है। इसके अलावा उन्होंने लोगों से नसीहत भी दी है कि ऐसे फर्जी वेबसाइट से बच करके रहा जाए। बता दें कि ये फर्जी वेबसाइट हूबहू बेल्ट्रॉन के वेबसाइट से मिलती जुलती है। ठीक उसी तरह का डिटेल्स डाला गया है जो कि बेल्ट्रॉन के असल वेबसाइट जैसा है और इस नकली वेबसाइट में वैकेंसियां निकाल ली। जब स्टूडेंट्स ने फोन करके विभाग से पूछा कि ऐसी कोई वैकेंसी निकली है क्या, तब जाकर के विभाग को पता चला कि उनका एक फर्जी वेबसाइट भी बना हुआ है। तब जाकर के जब इस मामले की जांच पड़ताल की गई, तब ये फर्जी वेबसाइट के बारे में खुलासा हो पाया। बेल्ट्रॉन की मूल वेबसाइट B S E D C dot Bihar dot G O V dot I N है, जबकि शातिरों द्वारा बनाई गई फर्जी वेबसाइट B S E D C dot Bihar G O V dot C O dot in है। मूल वेबसाइट से मिलती जुलती ही फर्जी वेबसाइट पर नौकरी की वैकेंसी निकाली गई। जब नौकरी के लिए आवेदन देने वाले लोगों ने विभाग में संपर्क स्थापित किया, तब इस फर्जीवाड़े का खुलासा हो पाया। बेल्ट्रॉन के अधिकारियों का कहना है कि उनके यहां से नौकरी के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं निकाली गई। पटना की शास्त्री नगर पुलिस की माने तो आवेदन के आधार पर केस दर्ज करके मामले की जांच में पुलिस साइबर सेल की मदद लेगी, ताकि फर्जी वेबसाइट की आईपी एड्रेस को डिटेक्ट किया जा सके। एक तरफ जहां युवा बेरोजगारी होने के कारण नौकरी की तलाश में है, वहीं इस तरह की फर्जीवाड़े कर युवाओं को ठगने का सिलसिला भी इन दोनों राजधानी पटना में खूब हो रहा है। ऐसे शातिर जालसाज ऐसी कई तरह की कंपनियां बना रहे हैं और जिसमें वैकेंसी डाल देते हैं और लोग जिन्हें बेरोजगार है, जिन्हें नौकरियां चाहिए, वो इन वेबसाइट पर जाते भी हैं और ठगी का शिकार भी हो जाते हैं। और ऐसा ही ठीक हुआ बेल्ट्रॉन की वेबसाइट के साथ। बेल्ट्रॉन की वेबसाइट का ही एक फेक वेबसाइट बना दिया गया जिसमें वैकेंसियां निकाल दी गई और लोगों से ठगी की जा रही थी।
जब अभ्यर्थियों ने इसकी सूचना बेल्ट्रॉन को दी कि आपके विभाग में ऐसी कोई वैकेंसी ही नहीं निकली है तो हमें वेबसाइट पर ऐसे कैसे दिख रहा है, तब जाकर के इस मामले का खुलासा हो पाया और और बेल्ट्रॉन परियोजना पदाधिकारी ने पटना के शास्त्री नगर में एफआईआर दर्ज करा लिया है। अब साइबर सेल की मदद ली जा रही है। अब उन फर्जीवार, उन जालसाजों का पता लगने में देर नहीं होगी। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे न्यूज पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।